हेलो फ्रेंज, वेलकम बैक टो इंफिनिटी ट्रिक्स और हम आज ऐसी वीडियो बनाने वाले हैं जो हमारी बाकी वीडियो से थोड़ी हट के होने वाली है क्योंकि हर बार में कोई OTT platform के बारे में वीडियो बनाता हूँ कि उस पर आप क्या देख सकते हैं और कौन-कौन से language में देख सकते हैं तो लोग पुछते हैं कि इतने सारे OTT platform हैं तो हम किसका subscription ले और कौन सा सबसे सस्ता है तो इसलिए इस वीडियो में 2023 में इंडिया की टॉप 10 OTT platform के बारे में डिसकस करने वाला हूँ और मैं आपको हर OTT platform के plans के बारे ही बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि वो OTT platform किसले famous है लेकिन वीडियो को सुरू करने से पहले हमेशा की तरह यही कहतेता हूँ अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मत बुलिएगा और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चनल को सब्सक्राइब जरू कीजिएगा अब चलिए जाद दे ना करते हूँ वीडियो को सुरू करते हैं नमबर 10 पर जो प्लेटफोर्म आ रहा है उसका नाम है उल्लू इंडिया में उल्लू के लगबग 23 लाग सब्सक्राइबर्स हैं और ये नमबर इतना कम इसलिए है क्योंकि उल्लू पर जादर 18 प्लस कॉंटेंट ही आते हैं जिन में से कुछ फेमस हैं डांस बार, सुब राती और पान चाली और भी कई सारे सो इस पे आते हैं लेकिन जादतर सब एडल्ट कॉंटेंट ही होते हैं और अगर आपको इसका सब्सक्रिप्शन चाहिए तो इसका पर माहिना का सब्सक्रिप्शन है 180 रुपीज का और एक साल का इसका सब्सक्रिप्शन है 450 रुपीज का और इसके कुछ-कुछ सोको तो आप MX Square पे भी देख सकते हैं नमबर नाइन पे जो OTT platform आ रहा है उसका नाम है वूट सेलेक्ट जब असूर रिलीज हुई थी तब सायद काफी लोगों ने वूट का सब्सक्रिप्शन लिया था लेकिन आज असूर को रिलीज हुए दो साल हो गए है और उसके बाद इस platform में कोई खास बड़ा content आया नहीं है लेकिन सुनने में आया है कि इस साल का IPL याने की याने 2023 का जो IPL का broadcast होगा वूट पे दिखाए जाने वाला है तो सायद इस साल इसका सब्सक्रिप्शन बढ़ने वाला है और फिलाल अभी देख इसका सिब 30 लाग सब्सक्रिपर्स हैं इंडिया में और इसका प्लैन अगर अप लेना चाहते है तो 99 का इसका monthly pack है और 299 का इसका yearly pack है नमबर 8 पर जो प्लैटफर्म आ रहा है उसका नामे Alt Balaji ये प्लैटफर्म है 2020 में काफी फेमस था क्योंकि तब इस पे सिट 18 प्लस कॉंटेंट नहीं बलकि और कई सारे कॉंटेंट आते थे तो उसके मैंने दो वीडियो बनाई है जिसे आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं और इंडिया में फिलहाल इसका subscription 34 lakhs है और अगर आप इसका subscription लेना चाहते हैं तो इसका दो महिने का pack है 100 रुपे का और पूरे साल का pack आता है 300 रुपे का अगला OTT प्लेटफोर्म जो नमबर 7 पे आ रहा है उसका नाम हंगामा प्ले और इस प्लेटफोर्म में लगबग 60 लाग के subscribers है चुकि जाया तर इसमें cartoon वाले content आते हैं जो हम बच्पर में देखा करते थे और इस पे कई सारे ऐसे भी show हैं जिसे आप MX Play पे देख चुके होंगे जैसे damage हो गया या फिर इंदोरी इश्क और इसको लोग इतना इसलिए देखते हैं क्योंकि इस पे content बहुत ज़्यादा है भले ही है इसका अपना content नहीं है लेकिन कई सारे movie या web series या cartoon आप इस OTT platform पे देख सकते हैं और इसका एक महिने का subscription का दाम है 99 रूपिस और एक सल का plan है 7.99 रूपिस का नंबर 6 पे जो platform आ रहा है उसका नाम है Z5 और इंडिया में इसके total 75 लाग subscribers है क्योंकि इस पर बहुत सारी अलग-अलग की show और series आते रहती है और अगर आप इंडिया के कोई भी region में रहते हैं तो आपके region का language वाला show इस platform पे आता है चाहे वो बेंगोली हो गया, चाहे वो तमिल हो गया, चाहे वो तेलगू हो गया या फिर मराथी और TV में G-Studio पे जो भी चीज़े आती हैं वो इस OTT platform पे आप देख सकते हैं जैसे dance, इडिया डैन्स हो गया या फिर बहुत सारे अलग reality show और कुछ-कुछ TVFT series जैसे pictures वो भी इस platform पे आप देख सकते हैं और इसका महिने का plan का दाम है 99 रुपीज और एक साल का plan का इसका price है 4.99 रुपीज का और नमबर 5 पे जो OTT platform आ रहा है उसका नाम है Netflix India हाँ पूरी दुनिया में Netflix तो काफी famous है मगर इंडिया में उसके उतने subscribers नहीं है क्योंकि इसके total subscribers के count बोल सकते हैं तो आप लगबग 95 लग के आसपास है और Netflix पे कितने कमाल के content आता है ये तो आपको पता ही होगा चाहे वो हिंदी language में हो या फिर English language में हो अगर आप web series देखते हैं तो सबसी पहली web series साइध आप secret games देखे होंगे और वो Netflix पे ही आया था क्योंकि Netflix ही वो platform है जिसमें इंडिया में web series की शुरुआत की थी और उसके अलावा इसमें कई सारी ऐसी series है जैसे stranger things, squid games, mission majnu और RRR और अगर आप Netflix के बारे में और जाना चाते हैं तो हमारे चैनल पे उसके बारे में आपको वीडियो मिल जाएगी और इसका एक महिने का plan कादा में 149 रुपीज और इसका yearly plan इंडिया में अभी तक नहीं आया है इसका नाम है सोनी लिप, सोनी लिप का total 1.2 करोर सब्सक्राइबर्स हैं इंडिया में और उसके main reason एक ही है कि इस पे आप कई तरह के sports देख सकते हैं चाहिए वो basketball हो गया या फिर football और उसके अलावा इस पे कई सारी series भी ऐसी आई है जैसे scam 1992, rocket boys और सोनी लिप के content के बारे में भी वीडियो अगर आपको चाहिए तो हमारे channel पे वो आपको मिल जाएगी और इसका plan का price है एक महिना का 299 और पूरे साल का इसका price है 999 नमबर 3 पे जो OTT platform आ रहा है उसका नाम है MX Player और ये नमबर 3 पे इसलिए है क्योंकि इस platform पे आप सब कुछ free में देख सकते हैं और इंडिया में इसके total 2.8 crore users हैं क्योंकि सब कुछ आपको free में मिलता है इसलिए इसके users भी ज़्यादा है मगर इसमें बस एक कमी है कि इसके content में आपको बीजबिट में add देखने को मिलता है और MX Player पे कई सारी ऐसी series आ चुकी है जैसे मस्तराम, इंदोरी, इसक, आश्रम और हेलो मिनी और MX Player के बारे में अगर आप जानना चाते हैं तो उसका वीडियो भी हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगा और अगर आप बिना add के MX Player को यूज़ करना चाते हैं तो इसका तीन महिने का pack आता है 2.99 रुपिस का और एक साल का pack आता है 4.99 रुपिस का और नमबर टू पे जो platform आ रहा है उसका नाम है Amazon Prime Videos और इंडिया में Amazon Prime Videos के सब्सक्राइबर 3.1 करोड लोग हैं क्योंकि इस platform में कई सारी ऐसी series आ चुकी हैं जो सभी ने देखी हैं जैसे मिर्जापूर, फैमिली मैन और हाल फिलहाल में इसके एक series आई है जिसका नाम है फरजी और वो भी लोगों को काफी पसंद आई है और इंडिया सीरीज के बात करें तो Lord of the Ring की एक series इसी platform में आई है जो लोगों ने बहुत पसंद किया है और Amazon Prime Videos पे आप कई सारे language में content को देख सकते हैं और Amazon Prime Videos के बारे में भी हमारे चनल पे video uploaded है तो उसे भी आप वहाँ से चेक आउट कर सकते हैं और इसके plan के बारे में आपको बता दू तो इसका महिने का plan होता है 179 रूपीज का और एक साल का plan इसका लगबग 1499 रूपीज का है हमारा number one पे जो platform आ रहा है उसका नाम है Disney Plus Hot Star और इंडिया में इसके total 4.9 करोर यूजर्स है क्योंकि इस पे सबसे main content आता है वो है cricket अगर इंडिया का किसी के साथ भी match हो तो ज़्यादा तर match आप Disney Plus Hot Star पे देख सकते हैं और उसके अलावा Marvel की कोई भी movie हो या Star Wars की कोई भी movie हो उसको आप इस OTT platform पे देख सकते हैं और अगर आपको Disney Plus Hot Star के बारे में जानना है तो उसका वीडियो भी हमारे चनल पे आपको मिल जाएगा और इसके plan के बारे में आपको बता दू कि इसका plan एक मैने का 149 रुपीज का है और एक साल का plan 1499 रुपीज का है तो दोस्तों ये थी 2023 में इंडिया की top 10 OTT platform जिसका आप subscription ले सकते हैं और जैसा मैंने आपको पहले ही बताया है कि मेरे चैनल पे बहुत सारी पहले ही ऐसी वीडियो uploaded है जहापे किस platform पे आपको क्या क्या चीजे मिल सकती है उसके बारे में detailed explanation दिया गया है और ये वीडियो इस topic का first part था और इसका next part याने की number 11 से number 20 तक आने वाले OTT platform के बारे में आपको जल्दी बता दूँगा तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like जरू कीजेगा और यहां तक आई ही चुके हैं तो चलने को subscribe करना मत बुलेगा और हमें comment करके जरू बताइएगा कि आपके पास किन किन OTT platform का subscription है चले धन्यबाद मिलते हैं अगले वीडियो में